हेलो व्यूअर्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस हमारे यूट्यूब चैनल में। अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से जाएं यूट्यूब में और जल्दी से जाके सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोग क्या ई कॉमर्स वेबसाइट बना रहे थे, जो कि हमारा वेबसाइट अभी तक यहाँ तक कंप्लीट था, जिसमें नेवबार वगैरह कंप्लीट कर चुके थे। और अभी तक आप हमारे चैनल को सीरीज को एक्सेस नहीं कर रहे हैं तो जल्दी से जाएं एक्सेस करें, जहां की हमने ई कॉमर्स वेबसाइट का बैकएंड पार्ट ऑलमोस्ट स्क्रैच से लेके कंप्लीट कर दिया है। और अभी हम फ्रंट एंड में हैं, जहां पे भी फ्रंट एंड में पिछला क्लासेस में क्या किए थे, डेटा को बाइंडिंग किए थे, टू डेटा पे बाइंडिंग बाइंडिंग किए थे एक जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट के साथ। तो अभी तक हमारे इस प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं कर रहे तो चेक इट चेकआउट करें, डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक होगा और देखें अगर आपको अच्छा लगता है। आज का वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो ये टैब हम क्लोज कर देते हैं, बेसिकली दिखाने के लिए रखे थे। क्लिक करते हैं तो हमारा एक साइन अप पेज ओपन हो जाएगा, कुछ जो कि कुछ ऐसा दिख रहा होगा। जो भी हम फील्ड भरेंगे, पिछला क्लासेस में देखे थे, जो भी हम फील्ड भरेंगे वो एक ऑब्जेक्ट पे असाइन होते जाएगा और फिर हम यहाँ सबमिट करके सबमिट कर सकते हैं। तो चलिए आ जाते हैं साइन अप वाला पेज में सबसे पहले। तो कंपोनेंट्स है, यहाँ पे कंपोनेंट्स दिख रहा है, कंपोनेंट्स के बगल में जो ये साइन अप है यहाँ पे आपको आ जाना है। तो ये साइन अप पेज हमने कुछ डिजाइन करके रखा था, तो अब ये साइन अप पेज पे हम जो भी बात करेंगे, तो ये रहा हमारा फॉर्म ऑन। जब भी सबमिट होगा हमारा ऑन, एक सेकंड कैप्स ऑन है, तो यहाँ पे जब भी हमारा सबमिट होगा ऑन सबमिट, इसमें हम ऑन सबमिट में एक हम ऑब्जेक्ट को कॉल कर लेंगे, जिस ऑब्जेक्ट का नाम होगा ऑन सबमिट में हम एक ऑब्जेक्ट बना लेंगे, जिस ऑब्जेक्ट का नाम रहेगा हमारा रजिस्टर यूजर। तो हम बना लेते हैं R I G E S T E R register user. तो इसको ऊपर जाके हम लोग बना, तो ये रजिस्टर यूजर है हमारा ऊपर से आएगा। अभी अगर देखेंगे तो एरर होगा यहाँ पे कि रजिस्टर यूजर नॉट फाउंड करके एरर होगा, तो ये लोड होने में कुछ टाइम लगेगा। तब तक हम यहाँ पे आ जाते हैं और ये ऊपर स्क्रॉल कर लेते हैं। स्क्रॉल करने के बाद जो हम ये बनाए इसके नीचे में आके यहाँ पे हम लोग रजिस्टर यूजर का हम बना लेंगे कॉन्स्ट, और उसको कॉपी करना भूल गए तो यहाँ पे आ लेते हैं। और ये रहा हमारा, ये लाइन नंबर 32 में है और इसको हम कंट्रोल सी कर लिए और फिर यहाँ पे आके पेस्ट कर दिए। तो हमारा ये हमारा लेट इक्वल टू बन गया और इसमें हमारा एक ऐसे करके बना देंगे। अब यहाँ पे हम कंसोल, कंसोल डॉट लॉग कर लेंगे, जो कि हमारा होगा, अ, सबमिट Button click. तो submit B U double T O N button click. अब जब भी हम सबमिट बटन को क्लिक करेंगे, अभी हमारा आउटपुट कुछ ऐसा दिख रहा होगा। और जब भी हम सबमिट बटन को हिट करेंगे तो आपका इंस्पेक्ट यहाँ पे कंसोल में दिखेगा कि सबमिट, सबमिट Button click. तो एक सेकेंड, हाँ ये ओपन हो रहा है हमारा ये। तो जैसे हम सबमिट बटन पे क्लिक किए तो ऑन सबमिट ये कर दिया, सबमिट बटन क्लिक थोड़ा सा के लिए दिखा होगा और ये सबमिट करने लगा। ठीक है, मतलब ये फंक्शन चल रहा है। फिर से करके दिखाएं तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये कंसोल करेगा, ऑन सबमिट बटन है तो वो इवेंट फायर होता है, तो इसके वजह से तो अभी ये शो नहीं किया, राइट। तो ये ऑन सबमिट बटन आया था और ये सबमिट, तो ये जैसे ही सबमिट बटन हम क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पे आ रहा है सबमिट करने के लिए। तो अब जो भी करना है हमें यहाँ पे कुछ करना है। तो फिर फ-, सबसे पहले हमारा पास कॉलबैक में क्या मिल रहा होगा, जब भी हम नीचे में सबमिट बटन क्लिक कर रहे हैं तो हमारा यहाँ पे प्रॉपर्टी डाले कि नहीं एक बार देख लेते हैं। तो ये साइन अप, ठीक है, साइन अप बटन में प्रॉपर्टी लगाना होता है हमें। तो गाइज ये सबसे पहला मेरा मिस्टेक था कि ये जो फॉर्म हमने क्रिएट किया था वो फॉर्म का एक ऐप छोटा था, तो वो जब छोटा होगा तो बाय डिफ़ॉल्ट जो जावास्क्रिप्ट का फॉर्म सबमिट होता है वो ले लेगा। तो मेक श्योर, मेक श्योर इसको आप करें क्या कि कैपिटल कर दें, और यहाँ पे भी आप कैपिटल फॉर्म कर दोगे। तो इसको कैपिटल करने के बाद आपको क्या करना पड़ सकता है, इस फॉर्म को इंपोर्ट करना पड़ सकता है जो हमने यहाँ से इंपोर्ट किया है। तो अब आप यहाँ पे देखो तो हमारा स्क्रीन में कोई एरर वगैरह नहीं होगा, और वो एरर तो उस समय भी नहीं था, सारा कुछ काम कर रहा था। बट जो फॉर्म सबमिट हम यूज कर रहे हैं वो रिएक्ट स्ट्रैप का यूज कर रहे हैं, तो उसको रिएक्ट स्ट्रैप वाला बना देना है। तो जैसे ही क्लिक कर रहे हैं तो ये आ रहा है वो, और फिर कुछ कुछ इवेंट वगैरह फायर हो रहा है, फिर वो वापस चल जाए। बाय डिफ़ॉल्ट अगर कोई भी अगर हमारा जो रिएक्ट का फॉर्म होता है तो ये ऐसा सिचुएटेड रहता है ऐसा इवेंट्स के साथ। तो पहले सबसे पहले हमें इसको फॉल्स करना होगा जो कि ये इवेंट है। तो चलिए पहले इसको फॉल्स कर लेते हैं। फॉल्स करने के लिए हमारे पास एक हम यहाँ पे कॉलबैक में आके इवेंट ले लेंगे, इवेंट, इवेंट जो कि इवेंट ये हमारा ऐसा हो जाएगा। और हम यहाँ आएंगे करेंगे क्या, event dot pre prevent default, prevent default लिख देंगे हम यहाँ पे, डिफॉल्ट एफ एफ फॉल्ट।
तो ये, ये मेथड को हमको कॉल करना पड़ता है जो भी डिफ़ॉल्ट है उसको हटाने के लिए, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे आ जाएंगे और देखेंगे तो signup तो डायरेक्टली हमारा अब जो पहले क्या हो रहा था पेज रिलोड वगैरह हो रहा था, तो वो अब हमारा रिलोड वगैरह नहीं हो रहा है और ये साइटली, लेकिन हम अब डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहे हैं। अगर हम, अ, फिर से रन ये करके दिखाएं तो, तो आप जस्ट ये रीसेट पे भी क्लिक करोगे तो सबमिट बटन ही क्लिक हो जा रहा है, और सबमिट पे भी क्लिक करोगे तो दोनों सबमिट ही क्लिक हो रहा है। तो अब यहाँ एक चैलेंज क्या आया कि हमारे पास ये जो है ये दोनों को डिफ्रेंशिएट करना है एक दूसरे से, तो ये कैसे पॉसिबल है, डिफ्रेंशिएट हम कैसे कर पाएंगे, तो चलिए अब ये चीज़ देख लेते हैं पहले। तो डिफ्रेंशिएट करने के लिए हमारे पास करना क्या होगा हमें, तो जो भी signup वाला है हमारे पास बटन, जो कि सॉरी signup वाला तो बाय डिफ़ॉल्ट वही काम करेगा ऑन सबमिट फॉर्म। तो यहाँ पे ऑन, ऑन क्लिक, ऑन क्लिक जब भी इवेंट फायर होगा तो हम करेंगे क्या, इसको दूसरे वाले रीसेट वाला एक हम लगा देंगे, आर ई एस ई टी, ये रीसेट हम लगा दिए, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, इसको इससे क्या करेंगे हम लोग यहाँ पे आएंगे और कॉन्स्ट और यहाँ पे रीसेट, रीसेट और ये हमारा एक हम करेंगे क्या, ये, ये एक फंक्शंस बना लेंगे, ये फंक्शंस हमारा रीसेट बन गया। अब हम यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग कर लेंगे जो कि ऊपर किए हैं, और यहाँ पे हम इसको ऐसे कर देंगे। तो अब यहाँ पे हम लिख देंगे रीसेट, रीसेट डाइट शीट, बस हमें थोड़ा सा चेंज करना है और हमारा ये सही हो जाएगा। फिर से हम रिफ्रेश कर लेंगे इसको और फिर रिफ्रेश ये हो रहा है गाइज। और जैसे रिफ्रेश होगा, हम जैसे रीसेट वाला क्लिक करते हैं तो आप अभी देख पा रहे हैं कि रीसेट बटन क्लिक और signup क्लिक करेंगे हम तो signup बटन क्लिक, जितने बार हम क्लिक करते जाएं उतने बार ये होते जाएगा। तो ऐसे करके हम इस दोनों बटन्स को डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे कि कौन signup का है और कौन रीसेट का है। तो एक्चुअली रीसेट में हमारे पास कुछ और भी करना होगा, जब भी हम ये, ये हटा देंगे और जब भी रीसेट हम करेंगे तो सेट यूजर्स को हमें क्या कर देना होगा, यूजर्स को हमें सेट करके ऐसा हम कर देंगे, ये एम्प्टी स्पिन स्ट्रिंग कर देंगे। तो जैसे मान लीजिए कोई भी फील्ड हम भर लिए सारा और फिर हम ये रीसेट पे क्लिक किए तो रीसेट बटन क्लिक हुआ बट ये हमारा रीसेट नहीं हुआ, तो इसको हम लोग देख लेंगे क्यों नहीं रीसेट हो रहा है।
तो बेसिकली हम जो भी साइन अप भर रहे हैं और जो भी हमारे पास यहाँ पे आ रहा है नेम पे, तो देखिए नेम पे सी सी डी ए आ गया, ठीक है। तो इसको हम जैसे रीसेट करेंगे तो आप देख पा रहे हैं यहाँ से तो डेटा हट जा रहा है, लेकिन ये सबसे नहीं हट रहा है। तो इसको हम बाद में, ये वैलिडेशंस वाला है तो ये हम देख लेंगे ये क्यों नहीं हो रहा है। तो अभी हम जो करना चाह रहे हैं फॉर्म को सबमिट करना चाह रहे हैं, तो इसको जो रीसेट वाला है इतना भी हम डिफ्रेंशिएट करने वाला बता दिए। यहाँ पे आप लोग लॉजिक सोचिएगा कि क्या हम सेट करेंगे, मतलब ये सेट कर दिए तो हमारे पास क्यों वो डेटा यहाँ पे रह जा रहा है फील्ड्स में, ये सब भी रीसेट क्यों नहीं हो रहा है। तो ये आप लोग सोचिएगा थोड़ा और फिर कमेंट कीजिएगा कि, कि आप सोच पाए या नहीं। अगर नहीं सोच पा रहे हैं तो फिर हम नेक्स्ट वीडियो में इसको भी डिटेल में कर देंगे कवर। तो गाइज उसके बाद फिर हमारा जब भी फॉर्म ये रजिस्टर होगा, सबमिट होगा, तो सब फॉर्म सबमिट होने के बाद इसको हम बाय डिफ़ॉल्ट कर देंगे। अब सबसे पहले हमको वैलिडेशंस करना होगा सारा, तो वैलिडेशंस हम कैसे कर पा रहे होंगे वो देखेंगे। तो हमारे पास जो भी यूजर यहाँ पे क्या है, यूजर है, यूजर डॉट नेम जो होना चाहिए वो हमारे पास, उसको हम ट्रिम करके नॉट एम्प्टी स्ट्रिंग नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए भी हमें यहाँ पे ये जो है इसको भी हमें पहले अच्छा से करना होगा, या फिर नॉट नल एक बार हम पहले करके देख लेते हैं यहाँ पे, तो अगर काम कर जाता है तो ठीक है। तो ये जो हमारा है इफ, और यहाँ पे हमारा इफ में ये होगा और इसका नाम है यूजर डॉट नेम, और यूजर डॉट नेम क्या कर लेंगे हम, इसको ट्रिम कर लेंगे। और ट्रिम करने के बाद जो ट्रिम फंक्शन है उसको लगाने के बाद ट्रिपल इक्वल टू लगाने के बाद हम ये लगा देंगे, और अगर ये ऐसा होगा तो हम यहाँ पे अलर्ट लगा देंगे, alert name name is required. तो ये हमारा हो गया। अब हम यहाँ पे देखें, जैसे हम अगर फॉर्म को बिना नाम से सबमिट करें तो ये आपका नेम इज रिक्वायर्ड वाला आ रहा है, ठीक है। तो सक्सेसफुली काम कर रहा है, तो हमें वहाँ चेंजेस करने का ज़रूरत नहीं है। जैसे ही हम नेम पे या फिर हम नेम पे क्लिक ही नहीं करेंगे फॉर्म को, हो सके हम टेस्टिंग भी साथ साथ करते जा रहे हैं कि टेस्ट करने से अच्छा प्रोग्राम्स बन पाए। तो यहाँ पे अभी तो नेम पे कुछ नहीं है और हम डायरेक्टली यहाँ पे हम डालेंगे और ये फ़ोन नंबर वगैरह, फ़ोन नंबर आया होगा और ये सबमिट किए तो आपका अलर्ट नहीं आया, जो मुझे लग रहा था वो ही एरर है। तो यहाँ पे अलर्ट नहीं आया क्योंकि हमारा नेम फील्ड में कुछ इनपुट ही नहीं है। अब हम जैसे इनपुट करेंगे तो नेम ये हो गया, ठीक है। इसको हम जैसे इरेज कर देंगे तो अभी नेम में जैसे ये चीज़ है, ठीक है। तो अब हम ये फील्ड करेंगे तो ये रिक्वायर आ रहा है। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, यहाँ पे आ जाना होगा और हमने जो जो फील्ड्स को बनाया है उस पे हमें ऐसा लिखना होगा, जो कि हमारे पास इसको ये हम कर देंगे। और ये करने के बाद उसके बाद हम यहाँ से ये और यहाँ पे जो जो फील्ड्स है हमारे पास सबको हम एक साथ कॉपी कर लेना चाहेंगे। जैसे कि यहाँ पे हमारा नेम है, ईमेल है, इसको तो इसको कॉपी करने के लिए क्लिपबोर्ड हम ओपन कर लेते हैं। तो हमारा क्लिपबोर्ड ओपन हो चुका था और ये ओपन करने के लिए मैंने अभी देखा तो विंडो लोगो प्लस भी की क्लिक करने पे क्लिपबोर्ड ओपन हो जाता है, जो कि हमारा क्लिपबोर्ड अभी एम्प्टी करके रखे हैं हम। और सारा फील्ड्स को हम यहाँ से कॉपी करते जाएंगे, कंट्रोल कंट्रोल सी, और फिर ईमेल को भी हम कॉपी कर लेंगे कंट्रोल सी, और फिर पासवर्ड को भी कॉपी कर लेंगे कंट्रोल सी, और फिर एड्रेस को भी कंट्रोल कर लेंगे, कॉपी कर लेंगे कंट्रोल सी, अबाउट को कॉपी कर लेंगे हम कंट्रोल सी, और जेंडर को भी कॉपी कर लेंगे हम कंट्रोल सी, और फिर हमारे पास ये जो फ़ोन है उसको कॉपी कर लेंगे हम। बस इतना सारा फील्ड्स को कॉपी कर लिए। अब जो भी हम कॉपी किए वो हम यहाँ पे यहाँ पे आके पेस्ट करेंगे, ठीक है। तो इसको पेस्ट करने के लिए क्लिपबोर्ड हमें ओपन कर लेना, क्लिपबोर्ड में हाँ आ चुका है, थैंक गॉड। अब यहाँ पे हमारा क्लिपबोर्ड बोर्ड में सारा कुछ आ चुका है और सारा हम पेस्ट करते जाएंगे। जैसे कि नेम, तो नेम वाला फील्ड में ऐसा अगर रहे तो अब बाकी उसके बाद फिर हम कॉमा लगाएंगे और कंट्रोल वी करेंगे फिर से, और फिर नेम के बाद हम आ, कोई ज़रूरत नहीं, सीक्वेंस बाय ही हम करें, वैसे भी कर सकते हैं, लेकिन नेम के बाद ईमेल ले लेते हैं। और ये उसके बाद फिर हमारे पास नेक्स्ट है फ़ोन ले लेते हैं हम, और फिर ये फ़ोन हो जाएगा। फिर कंट्रोल भी जेंडर कर, जेंडर के बाद दोबारा फ़ोन ही हो गया। तो ये जो ओपन हो रहा है इसको इसको रिमूव करते हैं। हम्म, अब ये फ़ोन के बाद जेंडर, जेंडर के बाद भी हमारे पास एड्रेस रहेगा। तो अब नेक्स्ट हमारे पास जो बच गया है वो अबाउट पासवर्ड बच गया है लास्ट। और ये तो हमारे पास टोटल फील्ड कितना, one two three four five six. Form में आके काउंट कर लेंगे हम, जो कि हाँ one one two three four.